मेरा नाम मीनु कॉर है और मैं एस्टोसियेशन से दीन साल से जुड़ी भी हूँ और इसका सारा श्रे अरता फैमत सर को जाता है जिन्होंने मुझे एज़े बुमेन यहां पर प्रमोट किया और एज़े ज़र्ज उन्होंने मुझे आगे आगे बढ़ने का मौका दिया मेरा पूरा अश्रे इस चीज के लिए ज़र्ज ना रहे कि सिर्फ मैन्स फेवर होगा तो अगर लेडिस ज़र्ज भी है बीच में तो उनको हमेशा यह एक आस रहे ही कि वो एक ज़र्ज में जो होगा वो बिलकुछ सही दिशा में हुखे लिए होगा उनके लिए आगे इने कससो बार्ज को हमें लुपार इंodि अए है खालर इंचिए हो में कर दोद्च जाए हाँ है नहीं है तो कि विए ओक नğinरढ़ है शुर्ट थाखे लगए है वार्दाओं जो थाold समया इस है और है ड HOLD आपका हम को जोड़ा है वोज़ा है अबार्दे आग्यार्ज व और शेढ़ से नाशता संवाराण है। भार बेखा हुवां कियो थानल गोए है। कि इसे का दिखानी तो और एक पहले देना पड़ेंगा आपको राद को तुक्त कि यादा पोड़ेगा आपको पुमार यह को प्राइब के आपको प्रुम्हें तो नियुक्त करेंगे करें अमारा विया निर्ड अमकसद बरेली में सवास की विद्धी जाउफता पैदा हो और जुछ बैदा हो और वो मौजवान अपनी दिश का नापराशन करें हमारे विफिन दिलों से यहां पर लोग आए हैं परदबाद, रामपूर, बरेली, अंदुरुहा, मेरड, सारनपूर, मरदुलाद, सबी दिले के यहां पज़े दिकारी जौनपूर, सेधापूर, सिल्टानपूर, लखनव। और इन्होंने आने का भक्सा दिये हैं कि हम यहां परदेश के अंदर हर परदिले में और एक चेंपरशिव अपनाईश करें, नौजवानों के जारूपता प्यादा करें, और आने वाले समय के लिए नौजवानों को नशामत्ती से हम मुख करें, हमारा परदेश है है कि और यहां पर हिस्सा ले रहे हैं, और वो परदेश के अलाम लाशंग करें, उससे बाद नैशनल में पाटिसी विट्टरिंग परदेशी दरफ से, और उससे बाद इंटरनेशनल में, हमारी अभी केंपरशिव आयोजी तुन्यवाली हम रोहां में 25 जोन को, उसमें हम नैश जादा पड़ी है, उसको हडाने के लिए क्या परियास है अपको? में चीज़ अधा हो नहीं है, क्योंकि हमारी प्लियर है साइना दिलर, उसमें अभी जो है, उसमें उनिवर्स बनी, इसमें मिशिक्चे जैंपिन बनी, इसमें बड़ चैंपरशिप बनी, ऐसा नहीं है, कि महिलाओं में हैं, लेकि तोड़ा कम है, और हम चाहरा है कि जवान नशा मुक्त हो, स्वास के लिए जागरूद हो, उसमें हम तरहें तया है, हमारे आगे, इसमें जो बागले हैं, बिटिंग के अंदर मरदबाद, अंगरुखा, अरेली, लांपूर, सीधापूर, जौनपूर, बदायू, लखनव, पैदाबाद, सारानपूर, वाध अधियवाद, उसमें अगर, और आपब विलीवीद, नई जनरेशन के लिए हमारे संदेश है, कि वो अपनी सिहत के लिए, अपनी स्वास को फिट हखें, अपने बागलें, जो तक से बड़ी चीज है, कि अपने माता पिता का मांग करें, आदाश करें, तभी आगे बखें में यह कि जो लोग अपने माता पिता का अपनी फैबली के सम्मान करते हैं, गुर्वा सम्मान करते हैं, वो को भी पीछी नहीं रहते हैं, आगे बखेंगे